Hey friends, myself Vatshika, your very very hearty welcome on your YouTube channel Be Positive and very very good morning. आज मौसम बहुत अच्छा हो गया है और इतना एक तरफ जहाँ पे लू और सारी चीज़ें चल रही थी, कल हरियाणा में थोड़ी सी बर्फ़बारी भी हुई है, तो उसकी वजह से मौसम काफ़ी सामान्य है और अभी ऐसा बताया जा रहा है कि आने वाले तीन चार दिनों में भी ये सामान्य रहेगा। तो मौसम का लुत्फ़ उठाइए और एग्ज़ाम चाहे वो बोर्ड लेवल पे हो या फिर सिविल लेवल पे हो, एग्ज़ाम या तो चल रहे हैं या तो आने वाले हैं, तो आप साथ में पढ़ाई भी करते रहिए और मस्त रहिए। आइए हम दैनिक जागरण newspaper पे discussion करते हैं जो भी इम्पॉर्टेंट न्यूज़ेस होंगी। यहाँ पे पहली न्यूज़ है कि नई तकनीकों से सेना को बनाएंगे आधुनिक, जनरल पांडे। तो अभी आपको पता है कि मनोज पांडे जिन्होंने नरवणे जी का स्थान लिया है, नए सेना प्रमुख जनरल बने हुए हैं और इन्होंने कहा है कि अभी हम नई तकनीकों से सेना को आधुनिक बनाएंगे और सेना के स्वदेशीकरण व आत्मनिर्भरता पर जोर देंगे और कहा है कि तीनों सेनाओं के सामने जितनी भी चुनौतियां हैं उनका एक संबद्ध रूप से हम निपटारा करेंगे, मतलब तीनों सेनाओं के परस्पर सहयोग से हम ऐसा करेंगे। और फिर इसके बाद इन्होंने कहा है कि आधुनिकीकरण जो है और स्वदेशीकरण वो कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है। अभी रशिया और यूक्रेन युद्ध संकट जिस तरीके से पूरे विश्व पे गहरा रहा है, वो कल को हमारे ऊपर भी किसी न किसी रूप में ऐसा संकट आ सकता है। तो हमें हर तरीके से, चाहे वो सेफ्टी को लेके हो, सिक्योरिटी को लेके हो या हथियारों की आपूर्ति को लेके हो, मॉडर्नाइजेशन को लेके हो, हमें हर तरीके से रेडी रहना होगा। और ऐसा तभी संभव है जब हम तीनों सेनाएं मिलके सहयोग से कार्य आगे बढ़ाएंगे। और ये आपको बता दें कि नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार, वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari और जनरल पांडे, ये तीनों राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के एक ही बैच के सैन्य अधिकारी हैं। फिर दूसरी ओर भारत की शांति और समृद्धि के लिए यूरोप अहम साझेदार। मोदी अभी यूरोपीय देशी देशों की यात्रा पे जा रहे हैं, जहाँ पे वो सबसे पहले इस क्रम में जर्मनी जाएंगे, फिर डेनमार्क और फिर फ्रांस जाएंगे। तो जाते जाते उन्होंने सबसे पहले ये कहा है कि भारत की शांति और समृद्धि के लिए यूरोप बहुत ही अहम साझेदार है। इस पे हम आगे थोड़ी सी चर्चा करेंगे, यहाँ पे बस इतना ही।
अप्रैल में 1.68 लाख करोड़ जीएसटी संग्रह। जीएसटी के इतिहास में ऐसा बोला जा रहा है कि यह पहली बार है। हालांकि अप्रैल माह में हर वर्ष हर सत्र में जीएसटी कलेक्शन अप्रैल माह में ज़्यादा होता है, लेकिन इस बार जितना हुआ है उतना पहले कभी नहीं हुआ है। और इसका श्रेय दिया जा रहा है जितने भी हमारे जो सुधार किए गए हैं, कर प्रशासन में सुधार और अनुपालन से ईज ऑफ डूइंग में भी काफ़ी सुगमता आई है। और इसके अलावा जित जो भी नई नई नीतियाँ हैं और नए नए पहल करे गए हैं, जीएसटी रिटर्न भरने से रिलेटेड हों या फिर जीएसटी रिटर्न भरने को लेके जितनी भी सुविधाएं प्रोवाइड करने के बारे में बात करी गई हो, कुल मिला के सारे सुधारों के मद्देनज़र ये रिज़ल्ट आया है कि इस बार जीएसटी कलेक्शन काफ़ी अच्छा रहा है। ये बता रहे हैं डिलाइट इंडिया के पार्टनर एमएस मणि कि अप्रैल माह में हमेशा ही ऊंचा रहता है जीएसटी संग्रह, लेकिन इस बार जितना कभी भी नहीं हुआ है। फिर इसके बाद दूसरी खबर है, मुस्लिम समाज का बड़ा तबका भी चाहता है यूसीसी। सबसे बड़ा रोड़ा यही लोग अटकाते हैं और अगर ऐसी न्यूज़ आ रही है कि यही लोग सबसे आ, मतलब मुस्लिम कम्युनिटी का एक बड़ा तबका अगर यूसीसी के समर्थन में है तो ये बहुत बहुत अच्छी बात है। और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा विश्व शर्मा ने देश में समान नागरिक संहिता लागू करने की पुरजोर वकालत की और उन्होंने ही इस तरीके की बात कही है। उन्होंने कहा है कि यूसीसी लाना वो हमारे मुस्लिम महिलाओं और माँ और बेटियों के लिए एक तरीके से मील का पत्थर साबित होगा और उनके लिए अधिकारों की सार्थकता होगी, मूल अधिकार जो हमें संविधान द्वारा दिए गए हैं कि अगर हिंदू हिंदुओं में अगर एक पति दो तीन पत्नियों को <clears throat> सॉरी गाइस नहीं रख सकता है तो मुस्लिम महिलाओं के साथ अगर ऐसा हो रहा है तो वो उनके लिए भी उतना ही गलत बात है। तो अगर हिंदुओं में अगर हम मतलब सिविल कोड ना लागू करते हुए सिर्फ हिंदुओं के लिए और अलग कम्युनिटी के लिए ऐसा रूल बना रहे हैं तो ये मुस्लिम महिलाओं के लिए सरासर नाइंसाफ़ी होगी। इसलिए कॉमन सिविल कोड लाना ज़रूरी है कि जो चीज़ एक तबके के लिए अनैतिक है वो दूसरे तबके के लिए भी, चाहे वो मानवाधिकार से रिलेटेड हो या समाज से रिलेटेड हो, वो अनैतिक ही होगी। इसलिए कॉमन सिविल कोड का लाना ज़रूरी है और इसीलिए एक पढ़ा लिखा और प्रगतिशील समाज इसकी मुस्लिम समाज इसकी सार्थकता को समझते हुए इसका समर्थन कर रहा है। यही बात है।
इसके बाद स्वस्थ भारत का रोड मैप तैयार करेंगे केंद्र व राज्य। अभी गुजरात में जो है एक साथ बैठ के इस पे चर्चा करी गई और ये बताया जा रहा है कि ऐसा पहली बार हो रहा है जब स्वास्थ्य से रिलेटेड मुद्दों पर एक साथ केंद्र और राज्य सरकार बैठ के इतनी इतनी देर तक बात कर रही है और रोड मैप तैयार कर रही है और सारी नीतियों पर विषयवार एक एक करके विचार विमर्श कर रही है। इसका, इस पूरे सत्र का जो है वो थीम रखा गया है हील इन इंडिया और हील बाय इंडिया। इसमें भी औषधियों की जेनरिसिटी यानी कि देसीकरण पे और आत्मनिर्भरता पे बात करी गई है। जितने भी कम्यू communicable and non communicable diseases हैं, चाहे वो जलवायु परिवर्तन से रिलेटेड हों या फिर और जितने भी अनुवांशिक डिसीज़ेज़ हैं सब पे, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके हो, या फिर डॉक्टर प्रति हज़ार व्यक्ति पे कितने डॉक्टर होने चाहिए, मीन्स कुल मिला के सारी चीज़ों पर एक समग्र चर्चा करी जा रही है और आगे हमें बहुत पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकता है इसमें। आज के मौसम के बारे में अगर हम जानकारी लें तो सोमवार को आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे, जो कि आप देख रहे हैं। 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज़ हवा चलेगी और अधिकतम एवं न्यूनतम तापमान क्रमशः उनतालीस और 25 डिग्री सेल्सियस तक रहने का अनुमान है। डीयू के शताब्दी समारोह में उपराष्ट्रपति मुख्य अतिथि के रूप में बुलाए गए थे, तो उन्होंने इसके मौके पे डाक टिकट, सौ रुपये का सिक्का और एक शताब्दी वेबसाइट लॉन्च करी है। और इन्होंने बार बार मातृभाषा में शिक्षा को आगे बढ़ाने का समर्थन किया है। और ये इन्होंने बोला है कि जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं या फिर जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या बहुत तेज़ी से डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उन सब का एक रहस्य है इन सब के डेवलपमेंट के पीछे कि वो मातृभाषा पे ज़्यादा जोर देते हैं। वो इंग्लिश को अपनाते हैं या अदर इंटरनेशनल लैंग्वेजेस को अपनाते हैं, लेकिन बस वहाँ तक जहाँ तक उनकी सार्थकता होती है। वो शिक्षा और बच्चों को समझना, बच्चों में एक समझ डेवलप करना किसी भी क्षेत्र में किसी भी विषय को लेके, वो मातृभाषा में ही रखना ज़्यादा ज़रूरी समझते हैं। तो ये कह रहे हैं कि अपने बच्चों से भी आप मातृभाषा में बात करिए, उनमें अच्छी समझ डेवलप करिए और जब उन्हें मातृभाषा से रिलेटेड अच्छी समझ डेवलप हो जाएगी तो वो समय के चलते फिर इंग्लिश जैसी लैंग्वेजेस में भी बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे। लोकनायक और जीटीबी में कोरोना के इलाज के लिए बढ़ाए 500 बेड। अभी आप जान रहे हैं कि कोरोना का मामला जैसे चौदह सौ अट्ठावन पॉजिटिव केसेस हो गए हैं, तो कंटिन्यू सतर्कता बरती जा रही है और हालत बद से बदतर ना हो इसके लिए अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी गई है। इसके बाद ये सारी न्यूज़ेस उतनी ज़्यादा प्रभावकारी नहीं है आपके लिए।
यहाँ पे हम देखते हैं भारत की शांति और समृद्धि के लिए यूरोप अहम साझेदार, वही बात है यहाँ पे। यहाँ पे प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत ही विनम्रता से इस चीज़ को बार बार रखने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर इंडिया का हम विकास करना चाहते हैं तो यूरोपीय कंट्रीज़ के बिना संभव नहीं है। वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वहाँ पे नवीकरणीय और सतत ऊर्जा का वो एक बहुत अच्छा भंडार रहा है हमेशा से ही, और इन सारी चीज़ों को लेके वो अलग-अलग देशों के जितने भी संवैधानिक व्यक्ति हैं, जितने भी प्रमुख हैं, उनसे वो बात भी करते रहते हैं। और इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों है रशिया सॉरी यूरोपियन कंट्रीज़ और इंडिया का रिलेशन, उसकी सार्थकता आपको इस बात से दिखेगी कि टोबियास लिंडनर जो कि जर्मनी के विदेश विभाग के मंत्री हैं, उन्होंने बीते सप्ताह में दिल्ली में कहा है कि भारत के बिना किसी भी बड़ी समस्या का हल नहीं किया जा सकता। तो ये सुन के और ये जान के आपको ऐसा लगेगा कि वो लोग भी उतने ही उत्साहित हैं इंडिया और यूरोपियन कंट्रीज़ के रिलेशन को लेके जितने कि हम हैं। तो इस क्रम में वो पहले जर्मनी जाएंगे, फिर डेनमार्क जाएंगे और फिर फ्रांस जाएंगे और एक एक चीज़ों को लेके वो अपने आ, मतलब कि चर्चा करेंगे और जो भी क्वालिटी वहाँ से लानी होगी अपने देश के लिए, चाहे वो एनर्जी के क्षेत्र में हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे वो हथियारों और समर क्षेत्र में हो, वो बिल्कुल बहाल करना चाहेंगे। यूरोपीय संघ और जर्मनी और फ्रांस, इन सब पे हम देखें कि वो क्यों इतना इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। यूरोपीय संघ के लिए भारत एक अहम रणनीतिक और तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है और अमेरिका के बाद दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक केंद्र है भारत उनके लिए। और जर्मनी को भारत के लिए आर्थिक और तकनीकी क्षेत्र में अधिक सहायक माना जाता है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जर्मनी की रुचि और बढ़ता दखल भारत के लिए एक अच्छी खबर है, एक तरीके से कह सकते हैं, अच्छा सिंबल है। वर्ष 2020 में यूरोपीय संघ और भारत के बीच में six six point four million dollar यानी लगभग पाँच हज़ार इक्यासी अरब रुपए की वस्तुओं का व्यापार हुआ है। डेनमार्क, स्वीडन और नॉर्वे, फिनलैंड और आइसलैंड, ये सारे नॉर्डिक देश में आते हैं और नार नॉर्डिक देश से भी हमारे काफ़ी अच्छे दोस्ताना संबंध रहे हैं। और डेनमार्क के साथ भारत का एक हरित समझौता हुआ है।
इसी के साथ यह देश इसलिए भी अहम है क्योंकि पांच नॉर्डिक देश में से चार भारत के शीर्ष बीस व्यापारिक साझेदारों में शामिल हैं, जिसमें से स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड दसवें, डेनमार्क बारहवें और नॉर्वे चौदहवें स्थान पे है। नॉर्डिक देश नवीकरणीय ऊर्जा स्तर स्तर की स्वच्छ ऊर्जा के लिए भी जाने जाते हैं। और डेनमार्क के साथ इतने खास संबंध इसलिए भी हैं क्योंकि यह आर्कटिक क्षेत्र में बहुत अहम भूमिका निभाता है और आर्कटिक क्षेत्र को लेके इंडिया भी काफ़ी इंटरेस्टेड दिखाई दे रहा है क्योंकि वो बहुत ही अच्छे फ्यूल और तेल संसाधनों के भंडार हैं। रक्षा क्षेत्र में अगर हम फ्रांस की बात करें तो करीब सत्तर वर्ष पुराना रिश्ता है। अन्य साजो सामान के साथ जगुआर और मिराज 2000 जैसे लड़ाकू विमान इसी देश का हिस्सा रहे हैं जो इंडिया को अभी प्रोवाइड करी गई है ये टेक्नोलॉजीज। तो यही सब है, इस वजह से बहुत अहम हो जाता है इनका यूरोपियन कंट्रीज़ की जो यात्रा है इनकी। नए विदेश सचिव क्वात्रा ने संभाला कार्यभार। अभी हर्षवर्धन श्रृंगला के स्थान पे जो है क्वात्रा को नया विदेश सचिव बनाया गया है और इनका ये काफ़ी जो है अमेरिका, चीन जैसे महत्वपूर्ण देशों के फॉरेन पोस्ट पे मतलब इन्होंने अपना काफ़ी अच्छा योगदान भी दिया हुआ है और ऐसा माना जा रहा है कि इनके आने से काफ़ी जिस तरीके से श्रृंगला जी ने अपना निभाया है, इस तरीके से ये भी बहुत अच्छा योगदान देंगे। तमिलनाडु के मेडिकल छात्रों ने महर्षि चरक शपथ। इसके पहले साइंस के क्षेत्र में, एजुकेशन में अगर आप जाएं तो हिपोक्रेटिक ओथ की शपथ ली जाती थी, मतलब हिपोक्रेटिक ओथ लिया जाता था। लेकिन अभी इस वजह से ये बवाल मचा हुआ है क्योंकि महर्षि चरक की शपथ ली गई है। तो हालांकि राष्ट्रीय रा, चिकित्सा आयोग ने पहले बोला था कि ऐसी संभावना है कि फ्यूचर में हम हिपोक्रेटिक ओथ ना लेके या उनके साथ साथ हम जो है महर्षि चरक की शपथ लें, लेकिन अभी ये कायदे से लागू नहीं हुआ था और शपथ ले ली गई, तो इसकी वजह से थोड़ी सी अफरा तफरी मची हुई है। नवोन्मेष को बढ़ावा दे रही नई शिक्षा नीति, ये नई शिक्षा नीति जो ट्वेंटी ट्वेंटी है उसके पाठ्यक्रम को लेके और सारी चीज़ों को लेके राजनाथ सिंह बता रहे हैं कि किस तरीके से हम अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में और छोटे-छोटे बड़े-बड़े लेवल पे भी इस चीज़ को लागू कर रहे हैं। और ये गोरक्षनाथ यूनिवर्सिटी के बारे में बात कर रहे हैं कि आज भी जब लोग मुझे वहाँ के छात्र के रूप में जानते हैं तो मुझे बहुत गर्व महसूस होता है।
आयुष मंत्रालय आज योग उत्सव मनाएगा। ये आठवें योग उत्सव के पचास दिन पहले से जो भी कार्यक्रम शुरू किया गया है उसके संदर्भ में है। तो वहाँ पे पांच जो पुरातात्विक स्थल थे उनके डेवलपमेंट को लेके और उनके सांस्कृतिक निहितार्थ को लेके जो है वहाँ पे प्रकाश डाला जा रहा है। वो पांच पांचों पुरातात्विक स्थल हैं राखीगढ़ी हरियाणा, हस्तिनापुर उत्तर प्रदेश और शिवसागर असम, धौलावीरा गुजरात, अदिल अदिचनल्लूर तमिलनाडु। इनको प्रतिष्ठित स्थल स्थल के तौर पर विकसित करना है। तो आयुष मंत्रालय योग उत्सव में शिवसागर को उसने पहला अपना डेस्टिनेशन चुना हुआ है। रिपोर्ट इस तरीके का दावा कर रही कि भारतीय शिक्षा क्षेत्र सबसे ज़्यादा साइबर खतरे का शिकार रहा है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जिस तरीके से पिछले दो सालों में कोविड के बढ़ने की वजह से सारी एजुकेशन प्रणाली वो डिजिटल हो गई है, ऑनलाइन कर दी गई है, इसमें साइबर खतरा भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। पिछले के टाइम में जो भी रिपोर्ट निकाली गई उसमें ये था कि सबसे ज़्यादा वल्नरेबल और सबसे ज़्यादा खतरे का शिकार इंडियन एजुकेशन सिस्टम हुआ है, चाहे वो यूनिवर्सिटी के को लेके हो चाहे स्कूल लेवल पे हो। और इसके बाद अमेरिका और अलग-अलग देशों पे भी, इंडोनेशिया जैसे देशों पे भी जो है खतरा मंडरा रहा है। कैलिफोर्निया जैसे प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय और संस्थानों पे रैमसवेयर जैसे मैलवेयर का खतरा बिल्कुल बना हुआ है। तो ये इनके कहने का मतलब है कि आप जिस तरीके से डिजिटलीकरण पे ध्यान दे रहे हैं, थोड़ा सा सेफ्टी एंड सिक्योरिटी पे भी ध्यान दें ताकि इस तरीके की चीज़ें सामने ना आए, नहीं तो ये आगे चल के बहुत ही नकारात्मक प्रभाव डालेगी। दूसरी न्यूज़ है, श्रम मंत्रालय द्वारा जारी योजनाओं का श्रमिक उठाएं लाभ, भूपेंद्र यादव कह रहे हैं। अभी अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस था एक मई को, तो उसी में ये संबोधन के थ्रू कह रहे हैं कि जितने भी महिला और पुरुष हैं असंगठित क्षेत्रों के, वो पूरी तरीके से पोषण और शिक्षा इन सब चीज़ों का वो भी लाभ उठाएं, उनको भी मतलब जितनी भी बुनियादी चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड चीज़ों का सामना ना करना पड़े। ऑल वेदर रोड के कई कार्यों को केंद्र से स्वीकृति का अभी इंतजार। एक्चुअली इसमें कुछ कुछ लैंडस्लाइड प्रोन एरियाज़ हैं और कुछ भागीरथी और जो नेशनल पार्क जैसी चीज़ें हैं, ऋषिकेश बाईपास, इन सब चीज़ों में वहाँ पे अभी इकोनॉ इन्वायरमेंटल और इकोलॉजिकल क्लियरेंस ना मिलने की वजह से ऐसा बताया जा रहा है कि अभी थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ सकता है ऑल वेदर रोड को लेके, चार धाम यात्रा से रिलेटेड हो या और भी यात्राओं से रिलेटेड हो, उनसे है ये।
<laughs> ये एक न्यूज़ है, मस्जिदों से लाउड स्पीकर बजे तो दुगनी आवाज़ में होगी हनुमान चालीसा। ये कह रहे हैं कि अगर यूपी जैसे इतने कट्टर सांप्रदायिक राज्य में अगर लाउड स्पीकर उतारा जा सकता है तो महाराष्ट्र में क्यों नहीं। और अगर ऐसा हुआ कि महाराष्ट्र में बहुत तेज़ी तेज़ी से अगर आप लाउड स्पीकर बजाए तो उससे दुगनी तेज़ी से हनुमान चालीसा बजाई जाएगी। ये सांप्रदायिक होड़ है कि राजनीतिक होड़ है कि धार्मिक होड़ है, ये कह पाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जो भी है बहुत नकारात्मक चीज़ें हैं हमारे पूरे समाज के लिए ऐसी। फिर ये सारी चीज़ें तो वही हैं पॉलिटिकल, मुझे नहीं लगता कि एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से कुछ भी ऐसा इतना इम्पोर्टेंट है। ये तापमान में गिरावट अभी वही है कि ओले पड़े हैं वहाँ पे दक्षिणी दिल्ली और हरियाणा में, तो काफ़ी अच्छा हो गया है मौसम। ये सब वही है, पिछले जो न्यूज़ेज़ हैं उन्हीं का थोड़ा सा विस्तार, बहुत ख़ास कुछ भी नहीं है गाइस, अगर होता तो मैं बिल्कुल आपको बताती। लिंक दे दिया जाएगा, आप जाके जो कुछ आपको पढ़ना हो आप पढ़ सकते हैं। ये एक न्यूज़ है, कुलगाम और नौगाम में दो हाइब्रिड आतंकी हथियारों सहित पकड़े गए। तो पकड़ा जाना ये तो डेली का ही है। यहाँ पे हम इसलिए बता रहे हैं कि हाइब्रिड जो है आतंकी क्या होते हैं। हाइब्रिड आतंकी वो आतंकी होते हैं जो यहाँ पे देखिए अपने आकाओं द्वारा सौंपे गए काम को करते हैं और फिर अपने सामान्य जीवन में वापस लौट जाते हैं और अगले अभियान का इंतज़ार करते हैं। वो हाइब्रिड होते हैं, मतलब कि वो सामाजिक जीवन में बहुत अच्छे से जी रहे हैं और काम पड़ने पर, बुलावा आने पर वो आतंकी गतिविधियों में भी सामान्य रूप से सम्मिलित हो जाते हैं, तो उन्हें हम हाइब्रिड आतंकी की संज्ञा देते हैं। ये एक न्यूज़ बहुत ही स्तब्ध कर देने वाली है कि उच्च शिक्षा हासिल करने के नाम पर गए पाकिस्तान और फिर बन गए आतंकी। तो यहाँ पे उच्च शिक्षा के नाम पे ये आतंक पाकिस्तान में वीज़ा जारी किया जाता है और कश्मीर जो भी इन लोगों से प्रभावित कश्मीर के एरिया है वहाँ पे बच्चों को बुलाया जाता है कि आपको हायर एजुकेशन दिया जाएगा यहाँ पे और वीज़ा वीज़ा वगैरह जारी किया जाता है और उसके बाद वहाँ पे <laughs> छः सप्ताह की मात्र ट्रेनिंग दे के उन्हें आतंकवादी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो ये एक दुखद खबर है, माँ बाप बहुत पछताते हैं फ़ीस वगैरह भरने के बाद। तो मुझे समझ ये नहीं आता कि इंडिया से अच्छी एजुकेशन पाकिस्तान क्या ही दे देगा। अगर आप आतंकवादी इस तरीके की कंट्री में जो कि हमेशा इंडल्ज रहता है ऐसी ऐसी चीज़ों में, वहाँ पे आप बच्चे को अगर हाई एजुकेशन के लिए भेजेंगे तो बिल्कुल ना चाहते हुए भी आपको ये समझना चाहिए कि वहाँ पे ऐसी गतिविधियाँ उनको सिखाई जाएंगी। तो बाद में पछताने से अच्छा है कि पहले आप एक दो बार इस पे सोच लें ऐसा करने से पहले।
एक देश एक कानून प्रदेशों की परीक्षा, यहाँ पे वही है, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करी गई है। इसमें कहा जा रहा है कि जैसे अभी गोवा में क्या है, वो पोर्टुगीज़ ने लागू कर दिया था, पुर्तगाल ने, जब उन्होंने गोवा पे पूरा आधिपत्य कर लिया था। और अभी पूरे इंडिया में एकमात्र गोवा ऐसा राज्य है जहाँ पे यूसीसी चल रहा है और बहुत ही कायदे से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब थोड़ा सा इंडियन ने अपने तरीके से कन्वर्ट करके उसे चलाया है। मैं हिंदू को नहीं बोल रही हूँ कि हिंदू ने अपने तरीके से कन्वर्ट करके बनाया है, मैं बोल रही हूँ इंडियंस ने अपने तरीके कन्वर्ट करके उसे लागू किया है, यानी कि हर कम्युनिटी के लोगों के लिए वो बहुत अच्छे से चल रहा है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जब गोवा जैसे प्रदेश में, जो कि इतने वहाँ पे भी वो एक बहुत ही अच्छा टूरिस्ट प्लेस है और वहाँ पे हर कम्युनिटी के लोग जा रहे हैं, वहाँ पे जब कॉमन सिविल कोड इतने अच्छे से चल सकता है तो और राज्यों में क्यों नहीं। तो आ, मतलब यहाँ पे वही चीज़ें बताई जा रही हैं कि अगर आप अच्छे से थोड़ा सा कन्वर्ट करके, थोड़ा सा नाजुक नाजुक पॉइंट को अगर आप ध्यान में रख के उस पर चर्चा करके अगर लागू करेंगे ही तो क्यों नहीं चलेगा। तो वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्रदेशों की एक तरीके से परीक्षा है। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आज की ज़रूरत है यह प्राविधान। आर्टिकल 44 में भी इस तरीके की चीज़ें बताई गई हैं। आर्टिकल 44 यूसीसी से ही रिलेटेड है, हमारे डीपीएसपी में है। और डी वो मौलिक अधिकार में नहीं, डीपीएसपी में इसलिए रखा गया है क्योंकि उस टाइम पे हमारा देश कहीं ना कहीं तैयार नहीं था। हिंदू मुस्लिम को लेके बहुत सारी चीज़ें थी, आ, मतलब हमारा देश तैयार नहीं था, हमारे देश की मेंटालिटी उस टाइम पे तैयार नहीं थी कि उसे हम मौलिक अधिकार में रखें, इसलिए डीपीएसपी में रख के छोड़ दिया गया कि राज्य अपने अपने तरीके से इसे लागू करेंगे। और वह शुभ दिन अभी तक नहीं आ पाया है दुर्भाग्य से। लेकिन अगर अब इतने बड़े तबके के द्वारा ये चीज़ें सोची जा रही हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी को इसमें रोड़ा अटकाना चाहिए अपने पर्सनल लेवल को लेके। यही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं और नहीं बन पा रही हैं अभी सबकी आम राय, यही सारी चीज़ें हैं। ये एक लेख निकला है, धार्मिक कर्म कांड का ग्रंथ नहीं है गीता। ये न्यूज़ में इस वजह से है क्योंकि अभी बाइबल को अनिवार्य कर दिया गया है कर्नाटक में, तो उसकी वजह से बहुत सारे विरोध उठ रहे हैं। तो जब इनसे पूछा गया, मतलब जो भी विरोध उठा रहे हैं, कर रहे हैं, जब उनसे पूछा गया कि गीता भी तो सामान्य तौर पर पढ़ाई जाती है तो फिर आप उसके लिए क्यों नहीं विरोध कर रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि आ, समानता जिसमें होती है उन्हीं में तुलना करी जाती है। बाइबल, कुरान और गीता में कोई समानता नहीं है। जहाँ पे एक और बाइबल और कुरान अपने आप को ही सर्वोच्च मानते हैं और वहाँ पे धार्मिक धार्मिक नहीं कह सकते, सांप्रदायिक चीज़ों को लेके जहाँ पे चर्चा करी जाती है कि हमसे ऊंचा कोई नहीं है और अगर बाइबल में आपको, अगर आप सही सच्चे ईसाई हैं तो आपको बाइबल पे पूरा भरोसा होना चाहिए। आ, ये सारी चीज़ें जहाँ पे सिखाई जाती हैं, वहाँ पे दूसरी ओर गीता जो है वो कर्म योग और ज्ञान योग पे भरोसा रखता है, विश्वास रखता है और वो आपको एक कर्मपरक इंसान बनाता है। और वहाँ पे किसी भी ना तो हिंदू धर्म की बात करी गई है, ना ही किसी धर्म की आलोचना करी गई है, कुछ भी नहीं करा गया है। वहाँ पे सिर्फ आपको कर्म के प्रति उकसाया गया है। जितने भी हमारी सत्यता होती है, जीवन शैली होती है, जो कि प्रकृति पे आधारित होती है, उन सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो गीता को बाइबल और कुरान के साथ समेटना कहीं से भी निहितार्थ नहीं है उसका, क्योंकि गीता का कॉन्सेप्ट एक अलग है। वो जीवन शैली की बात करता है, जीवन शैली की शुद्धता की बात करता है, वो धार्मिक कर्मकांड जैसी चीज़ों की बात नहीं करता है। यही इस पूरे चीज़ों में लिखा गया है। और इसमें बताया गया है कि गीता जो है वो प्रकृति और उनके मूल्यों से रिलेटेड है, जो कि मतलब ज्ञान योग और कर्म योग पे है। और इसमें ये बताया गया है कृष्ण जी ने भी ऐसी ही चीज़ें बताई है कि उठो, जागो और अपने कर्म को पहचानो और तब तक नहीं बैठो जब तक आपको आपका लक्ष्य हासिल नहीं हो जाता है। तो ये कुल मिला के लक्ष्य, उद्यमशीलता और सहिष्णुता और पराक्रमशीलता के बारे में बात करता है, ना कि कोई धार्मिक बात करता है। तो गीता को आप इन सब चीज़ों से दूर रखिए। अगर उसके बारे में बच्चों को शिक्षा दी जाती है तो वो सभी कम्युनिटी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। आ, सब लोग अपनी अपनी चीज़ों को, अपने अपने पवित्र ग्रंथों को अच्छा बताते हैं, तो उसी में ये चर्चा करी गई है। उचित बदलाव पर अनुचित विरोध, ये भी एनसीईआरटी के बुक्स में सीबीएसई ने जो भी बदलाव कि ये पाठ्यक्रम इसमें शामिल रहेगा, औद्योगिक क्रांति नहीं रहेगी और जितने भी हमारे जो इतिहास के कई सारे चीज़ों को काट छाट करने की बात कही है, तो उस पर जो विरोध हो रहा है उसे लेके यहाँ पे बात करी गई है कि उचित बदलाव पर अनुचित विरोध, यानी बदलाव जीवन का एक अनिवार्य नियम होता है और टाइम टाइम पे इसे करते भी रहना चाहिए और बहुत प्रबुद्ध कम्युनिटी के द्वारा अगर इस तरीके का विरोध करा जा रहा है तो ये अच्छा नहीं है। इनकी, इनका अपना विचार है, पर्सनल विचार है। आप पढ़िएगा, बहुत ही खुले माइंड से पढ़िएगा, कोई भी बिना कॉन्सेप्शन के, तो आप निष्पक्ष होके पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या कह रहे हैं ये। अच्छे स्वास्थ्य का महत्व, ये लेख निकला है, इसमें बताया गया है कि अच्छा स्वास्थ्य आपको आंतरिक शांति पहुंचाता है। और यहाँ पे बताया गया है कि प्रति हज़ार जितने डॉक्टर की आवश्यकता है और हमारी जीडीपी का, हमारे इनकम का जितना उस पर खर्च होना चाहिए, वो सारी चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसे कि ब्रिक्स देशों में सबसे कम जीडीपी हमा इंडिया की ही है जो खर्ची जाती है और इस पे ध्यान देने की ज़रूरत है। जहाँ पे दक्षिण अफ्रीका में आठ पॉइंट एक प्रतिशत खर्च किया जाता है और ब्राज़ील में यह आंकड़ा नौ दशमलव दो प्रतिशत है और चाइना में भी जीडीपी का पाँच प्रतिशत स्वास्थ्य विभाग पे खर्च किया जाता है तो इंडिया में ये आंकड़ा एक दशमलव दो नौ प्रतिशत ही है, जो कि बहुत विचार करने योग्य है। जब तक हम उसमें और ज़्यादा खर्च नहीं करेंगे तब तक हम उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को और स्टाफ को और जितने भी बुनियादी चीज़ें हैं उसका फुलफिलमेंट नहीं कर सकते हैं। व्यायाम, योग और संतुलित आहार के माध्यम से इसे एक अच्छे स्वास्थ्य को प्राप्त कर सकते हैं, ये भी एक इन्होंने बताया है तरीका। और <laughs> ये एक तरफ कह रहे हैं कि पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था और मिशन मंगल पर विचार करने के साथ साथ या इसके पहले अगर हम स्वास्थ्य पे भी समान रूप से विचार करें तो एक अच्छा और स्वस्थ देश का निर्माण किया जा सकता है। उच्च शिक्षण संस्थानों में पनपता कट्टरवाद, यहाँ पे बात यह है मुर्तज़ा को लेके बात करी गई है और इसी के साथ में बहुत यूरोपियन कंट्रीज़ की कुछ यूनिवर्सिटी की बात करी गई है कि यहाँ पे इतने मतलब एक कंट्री एक स्टूडेंट पे अपना इतना पैसा खर्च कर रही है, इतने संसाधन प्रोवाइड कर रही है कि उन उसकी तीक्ष्ण बुद्धि वो देश के सकारात्मक विचार की तरफ थोड़ा सा मतलब योगदान दे। और अगर वो एक बहुत अच्छा ह्यूमन कैपिटल डेवलप करने के बाद एक टाइम के बाद अगर वो दूसरे विचारों की तरफ, कट्टरपंथी की तरफ, आतंकवाद की तरफ अगर वो मोल्ड कर दिए जा रहे हैं तो ये बहुत बड़ा लॉस है किसी भी कंट्री के लिए। ये कह रहे हैं कि अगर विश्वविद्यालय ही इस तरीके की कट्टरपंथी और विचारधारा में सम्मिलित हो जाएंगे, जैसा कि इसका एक बहुत जीवंत उदाहरण आप कश्मीर फाइल मूवी अगर देखे होंगे तो वहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से वहाँ की जो प्रोफेसर होती हैं वो बच्चों को अलग अलग नारे सिखा के और उनको उत्तेजित और उत्साहित करती रहती हैं, विचारों को किस तरीके से वो मोल्ड करती हैं। कृष्णा पंडित और उनके भाई का वहाँ पे किस तरीके से मतलब विचारों को मोल्ड करने की बात करी गई है। तो बिल्कुल यूनिवर्सिटी ऐसा रोल आजकल प्ले करना शुरू कर दी है। तो वही कह रही हैं कि अगर उच्च शिक्षण संस्थान इस तरीके की कट्टरवाद वादिता के समर्थक हो जाएंगे तो बहुत बड़ी ह्यूमन कैपिटल का लॉस होगा। सड़क से दिखती है बदलाव की झलक, ये आ, मतलब पूर्वांचल एक्सप्रेस और जितने भी आ, रोड डेवलपमेंट करे गए हैं यूपी में, ईस्ट साइड में, उनकी बात करी जा रही है कि रोड से ही आप डेवलपमेंट का अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो पहले जगह जगह पे गड्ढे वगैरह थे, स्पीड को हमें बहुत धीमी करके रखना पड़ता था और एक की जगह तीन घंटे लगते थे दूरी तय करने के लिए तीस से चालीस किलोमीटर की। अभी जो है बहुत सारी बहुत सारे परिवर्तन आ गए हैं और इस परिवर्तन को आप इस तस्वीर के से अंदाज़ा लगा सकते हैं।
रकबा बढ़ाए बिना तिलहन की होगी अतिरिक्त पैदावार। ये अभी जैसा कि खाद्यान्न तेल के मामले में पूरे विश्व लेवल पे आपूर्ति के लिए संकट हो गया है, तो इसमें ये बताया जा रहा है कि हमारे यहाँ संसाधनों की कमी नहीं है। अगर कमी है तो ना ही अच्छे बीज की कमी है और ना ही हमारे यहाँ तिलहन जैसे फसल को उपजाने के लिए भूमि में कोई प्रॉब्लम है। अगर प्रॉब्लम है तो किसानों के आ, मतलब एजुकेशन और जो हमारा अवेयरनेस होती है कि किस तरीके से उगाना है, कैसे मौसम में कैसा बीज अच्छे से फले फूलेगा, कैसी भूमि पे कितनी सिंचाई के साथ हमें तिलहन को उगाना है। तो अगर हम इन सब चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान दें तो बहुत अच्छा जो है उत्पादन कर सकते हैं। और जबकि अभी समय की मांग भी यही है कि विश्व स्तर पे हमें सप्लाई नहीं हो पा रही है। अभी इंडोनेशिया ने भी पाम ऑयल के लिए अपने हाथ थोड़े से पीछे कर लिए हैं। तो ये कह रहे हैं कि हम अतिरिक्त पैदावार कर सकते हैं, तिलहन का बहुत अच्छा उत्पादन कर सकते हैं, थोड़ी सी अवेयरनेस और थोड़ी सी सतर्कता बरतते हुए। कॉमर्शियल सिलेंडर जो है वो एक सौ दो रुपये और महंगा होके अभी तेईस सौ पचपन दशमलव पचास रुपये हो गया है, जो कि बहुत विचार करने की स्थिति <laughs> में है। सुमन बेरी ने संभाला नीति आयोग के वाइस चेयरमैन का कामकाज। अभी जैसा कि मैंने आपको बताया था कि राजीव कुमार का इन्होंने स्थान लिया है और नीति आयोग में उपाध्यक्ष का पद संभाला है। ये एग्ज़ाम में बिल्कुल पूछा जाएगा गाइस, आप इसे बहुत ध्यान से पढ़िएगा और याद रखिएगा। और इसके पहले ये आर्थिक सलाहकार परिषद, सांख्यिकी आयोग और भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति पर तकनीकी सलाहकार समिति के भी सदस्य रह चुके हैं। और इन्होंने कहा है कि राजीव कुमार ने हमें बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ पे आ, मतलब कि युवाओं का एक टीम है और यहाँ पे काम करने में बहुत मज़ा आएगा। बहुत सकारात्मकता से ये मतलब इंडल्स दिख रहे हैं इन सब चीज़ों में। और अमेरिका में भी बेरी ने जिस तरीके से फाइनेंशियल सेक्टर में सुधार लाने का काम किया था, उसको देखते हुए उन्हें उन्नीस सौ बावन से चौरानबे, बानवे से चौरानबे के दौरान बैंक के गवर्नर का विशेष सलाहकार भी नियुक्त किया गया था। तो मतलब इनका करियर बैकग्राउंड काफ़ी अच्छा रहा है और ये माना जा रहा है कि ये काफ़ी पॉजिटिव योगदान देंगे। इसके साथ आईसीएमआर कह रहा है कि चौथी लहर इतनी अगर आएगी भी तो इतनी प्रभावकारी नहीं होगी और होगी भी तो हम बहुत ही अच्छे से तैयार हैं, तो इसमें कोई इतना दिक्कत की बात नहीं है। पर्यटकों के लिए बहाल हुई लेह और लद्दाख ज़ांस्कर घाटी।
दूसरी न्यूज़ है, यूक्रेन में, रूस में यूक्रेन पहुंची अमेरिकी हथियारों को बनाया निशाना, यानी कि यहाँ के जो मिसाइल और हथियार थे उनको उन्होंने ध्वस्त किया, तो यही न्यूज़ है यहाँ पे। और ये जो नैन्सी पेलोसी हैं, भारतीय मूल की हैं और अभी अमेरिका में ये वरिष्ठ सांसद हैं, जो कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बाद इनका तीसरा स्थान है सदन में, वहाँ के कांग्रेस में। तो इन्होंने वहाँ पे जाके तीन घंटे की कुछ जेलेंस्की से मीटिंग करी और बताया कि हम आपको आश्वस्त करते हैं कि हम पूरा सहयोग देंगे इस जो है युद्ध को ख़त्म करने के लिए और आपको संरक्षित और सुरक्षित रखने के लिए। जी ट्वेंटी सम्मेलन में पुतिन और जेलेंस्की को सामान्य तौर पे न्योता दिया गया है, जो कि अभी इंडोनेशिया में की राजधानी जकार्ता में आयोजित होने वाला है नवंबर में जी ट्वेंटी का सम्मेलन। तो उसमें उन दोनों लोगों ने भी बोला है कि हाँ हम आएंगे और ज़रूर पार्टिसिपेट करेंगे, और ये इंश्योर कर रहे हैं कि ये बहुत ही शांतिपूर्वक हो, उस स्टेज पे जाके ऐसी कोई चीज़ें ना हो, पर्सनल लेवल पे कोई भी खुन्नस ना निकाला जाए। गोटाबाया, दूसरी न्यूज़ है, गोटाबाया जो कि श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं, वो अभी बोल रहे हैं कि मतभेद भुलाकर जनहित के संघर्ष में राजनीतिक दल अपना अपना योगदान दें। भारतवंशी नंद मूलचंदानी बने सी आई ए के चीफ टेक्नोलॉजी अधिकारी। एक्चुअली अमेरिका की सेंट्रल इंटेलिजेंसी एजेंसी है सी आई ए, उसमें नंद मूलचंदानी जो हैं वो अपना पहला चीफ टेक्नोलॉजी अधिकारी नियुक्त किया है अमेरिका ने इन्हें। और सिलिकॉन वैली के IT विशेषज्ञ भी रहे हैं, ये दिल्ली से ही पढ़े हुए हैं और इन्होंने ऑब्लिक्स, डिटर्मिना और स्केल एक्सट्रीम जैसी काफ़ी अच्छी स्टार्टअप्स की स्थापना भी करी है। दक्षिण कोरिया कोरिया में करोड़ों लोगों की उम्र कम कर देगा एक चुनावी वादा, अभी ये जीत भी चुके हैं। इसमें यह है कि यहाँ पे एज को नापने का तरीका यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, ये जन्म से ही उसे एक साल का काउंट कर लेते हैं। तो ये कह रहे हैं कि अभी जो वैश्विक स्तर पे चल रही है हम उस तरीके की एज काउंटिंग करेंगे, और अभी ये जीत गए हैं तो ये जो है अमल करेंगे इस पर। उत्तराखंड में 45 रोपवे बनाने की तैयारी टूरिस्ट को बढ़ावा देने के लिए। और रशिया बेलारूस को प्रतिबंधित करना अनुचित, नडाल कह रहे हैं कि आ, मतलब कि इन्हें पार्टिसिपेट नहीं किया करने दिया जा रहा है, वजह चाहे जो भी हो, युद्ध में इनका क्या लेना देना, ये बहुत गलत बात है। हमारे भाइयों के साथ, साथियों के साथ जो हो रहा है ये कहीं से भी निहितार्थ नहीं है इसका। आ, इसी के साथ ऑटिज्म में होता है खुद को नुकसान पहुंचाने का खतरा, ये एक डिप्रेशन से रिलेटेड बीमारी है, तो ये सच में एक बना हुआ है। माँ की चिंता और साथ से प्रभावित हो सकता है बच्चों का मानसिक विकास। आ, मतलब गर्भ में पल रहा बच्चा अगर माँ इतनी प्रॉब्लम में है तो उस पर भी असर पड़ सकता है। ये सारी न्यूज़ हैं गाइस, बाकी बहुत लंबा हो जाता है वीडियो और <laughs> आप देख लीजिएगा, सुन लीजिएगा। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।